हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त चंद्रशेखर आपके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों जिला कलेक्टर के जितने भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उन सभी के बारे में आपको विस्तृत से जानकारी देने के लिए। तो दोस्तों अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा ये, क्योंकि आगे आने आगे आने वाले जितने एग्ज़ाम होंगे राजस्थान के उनमें आपके लिए बहुत सहायता उपलब्ध कराएंगे। और ras में, UPSC में ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो याद रखना दोस्तों ये वीडियो और Patwar ke liye तो बेहद ही उपयोगी है, क्योंकि ये सिलेबस के अंदर ऐड है दोस्तों। तो याद रखना इनसे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। तो जिला कलेक्टर के बारे में हम जानते हैं दोस्तों। पहली बात कि जिला कलेक्टर के बारे में, जिला कलेक्टर दोस्तों डिस्ट्रिक्ट शब्द से लिया गया है, मतलब लैटिन भाषा से लिया गया है। डिस्ट्रिक्ट शब्द किस लैटिन भाषा से, डिस्ट्रिक्टस से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है दोस्तों न्यायिक प्रशासन। ठीक है, जिला प्रशासन की बात करते हैं तो इसका वर्तमान स्वरूप कैसा है, मौर्य काल के जैसा है। याद रखना कि वर्तमान जो जिला प्रशासन का स्वरूप है वो कैसा है, मौर्य काल में जो प्रशासन मिलता था उससे संबंधित है। मौर्य काल में जिले को दोस्तों जनपद कहते थे। क्या कहते थे? जनपद, जिसका प्रमुख कौन होता था? राजुका। मैंने इसको भी आपको डीपली बताया गया है, मैंने सारे प्रशासनों के बारे में बता दिया है दोस्तों, उनको ज़रूर पढ़ लेगा क्योंकि उन प्रशासन से संबंधित क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। तो प्रशासन से रिलेटेड सारे वीडियो मैंने डाल दिए हैं, जो भी मुगल काल प्रशासन, दिल्ली सल्तनत वाला सब वीडियो, तो आप उन्हें ज़रूर देख लें, उनमें आपको इनकी विस्तृत जानकारी मिल जाएगी। गुप्त काल तथा हर्ष के समय दोस्तों जिले को क्या कहते थे? विषय कहते थे जिले को। किस काल में? गुप्त काल में, जिसका प्रमुख कौन होता था? विषयपति होता था। मुगल काल की बात करें दोस्तों, मुगल काल में जिले को सरकार कहा जाता था, जिसका प्रमुख होता था अमाल गुजार या अमील भी कहते थे उसे। प्रांत को दोस्तों सूबा के नाम से जानते थे। संविधान के अनुच्छेद 233 के अंदर दोस्तों जिला शब्द का उल्लेख मिलता है। किस अनुच्छेद में? 233 अनुच्छेद के अंदर जिला शब्द का उल्लेख मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जिसके न्यायाधीशों की नियुक्ति के संदर्भ में दोस्तों नियुक्ति राज्यपाल करता है। याद रखना कि जो भी न्यायाधीश होते हैं, जिला न्यायाधीश, उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो उनकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है दोस्तों, याद रखना इंपॉर्टेंट है। आगे नेक्स्ट चलते हैं अपने। जिला प्रशासन सामान्यतः किस पर बनता है? तो दोस्तों जनसंख्या होनी चाहिए वहाँ की 10 लाख और क्षेत्र होना चाहिए 4000 वर्ग मील, ध्यान रखना। यह स्थानीय क्षेत्रों का वह प्रशासन के मध्य महत्वपूर्ण कड़ी है। यह संभाग की गई है, ठीक है, संभाग द्वारा ही इनका वो किया गया है, ठीक है। अब जिला कलेक्टर के बारे में जान लेते हैं कि जिला कलेक्टर क्या चीज़ है। ये बहुत खतरनाक चीज़ है दोस्तों जिला कलेक्टर।
ठीक है, तो पद का सर्जन की बात करते हैं कि पद का सर्जन कब हुआ था, कब से स्टार्ट हुआ जिला कलेक्टर। तो दोस्तों याद रखिएगा, पद का सर्जन गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया। कब किया गया? वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा किया गया उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है, प्रथम जिला कलेक्टर की बात करते हैं दोस्तों, तो प्रथम जिला कलेक्टर है राल्फ सेल्डन। कौन है? Ralph Selden. DC, जिसे हम डायरेक्ट जो District collector के नाम से जानते हैं, याद रखना, को पहले भू राजस्व का अधिकार दिया गया था। पहले ओनली उसके पास केवल भू राजस्व का ही अधिकार था। फिर देखिए देखिए दोस्तों, उन्नीस वो सत्रह सौ तिहत्तर में, सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर में डीसी के पद को समाप्त कर दिया गया था। यानी जो जिला कलेक्टर का पद था उसे सत्रह सौ उन्नीस सौ बहत्तर में बना था दोस्तों, याद रखना। सॉरी दोस्तों, उन्नीस सौ बहत्तर थोड़े होगा, उन्नीस सौ बहत्तर नहीं होगा, यहाँ पे सत्रह सौ बहत्तर है दोस्तों, याद रखना। सॉरी, यहाँ के मिसप्रिंट के लिए सत्रह सौ बहत्तर में हुआ था। ठीक है, राल्फ सेल्डन इस प्रथम जिला कलेक्टर थे, पहले भू राजस्व का अधिकार था। फिर सत्रह सौ तिहत्तर में ये क्या किया गया था, सत्रह सौ तिहत्तर में इसको दोस्तों सत्रह सौ तिहत्तर में इसे समाप्त कर दिया गया था डीसी के पद को। ठीक है, फिर नेक्स्ट चलते हैं कि सत्रह सौ इक्यासी में दोस्तों डीसी के पद को वापस पुनः शुरुआत कर दी गई थी। ठीक है, और फिर इसे एक्स्ट्रा चीज़ें और दी गई, राजस्व संग्रहण के साथ दंड नायक की शक्तियाँ भी इन्हें प्रदान की गई सत्रह सौ इक्यासी में। ठीक है, जब बना था दोबारा से जब। फिर जिला कलेक्टर के लिए एक इम्पोर्टेंट लाइन ये I S I A S का रैंक का अधिकारी होता है, ये तो आप सभी को पता है। जिला कलेक्टर जिले की सर्वोच्च प्रशासनिक इकाई होती है। ठीक है, क्या होती है? जी, जिला कलेक्टर जिले की सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी होता है या इकाई होती है। संभागीय आयुक्त के निर्देशन में कार्य करता है। किसके आयुक्त, किसके निर्देशन में काम करता है? संभागीय आयुक्त के निर्देशन में। मैंने ये वीडियो भी आपको पहले बता दिया है, इसके बारे में भी जानकारी आप ले सकते हो पहले वाले वीडियो में। जिला कलेक्टर के उपनाम के बारे में दोस्तों हर जगह इसको अलग-अलग नाम से जानते हैं। तो पंजाब, हरियाणा, असम, कर्नाटक, जम्मू कश्मीर में इसे डीसी के नाम से जानते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होता है डिप्टी कमिश्नर। ठीक है, जिसे उप आयुक्त के नाम से जानते हैं। ठीक है, यूपी और वेस्ट बंगाल में दोस्तों इसे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के नाम से जानते हैं, जिसे जिला दंडनायक के रूप में जानते हैं हिंदी में। राजस्थान में जिला कलेक्टर को जिलाधीश कहा गया। क्या कहा गया दोस्तों? जिलाधीश कहा गया है। ठीक है, अब जिला कलेक्टर या जिलाधीश के बारे में बताता हूं मैं आपको। जब वह भू राजस्व ग्रहण करता है, यानी जब वह भू राजस्व ग्रहण करता है तब उसे दोस्तों क्या कहते हैं? जिला कलेक्टर के रूप में जानते हैं, जब वह भू राजस्व संग्रहण अधिकारी होता है तब। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों फिर जिला मजिस्ट्रेट कब कहते हैं उसे? तो जिला मजिस्ट्रेट या जिला दंड अधिकारी कब कहते हैं? जब शांति और कानून व्यवस्था बनाने का काम वो करता है तब उसे मजिस्ट्रेट के नाम से जाना जाता है या जिला दंडाधिकारी के नाम से जानते हैं। जिला विकास अधिकारी जब जिले में विकास संबंधी गतिविधियों का निर्देशन और समन्वय के रूप में काम करता है जब उसे जिला विकास अधिकारी के नाम से जानते हैं। फिर देखें दोस्तों, इसमें सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये तो रट लेना, इसे तो कभी भी भूलना भी मत। जिला कलेक्टर की बात करें दोस्तों, जिला कलेक्टर जिला प्रशासन की आंख, कान और हाथ कहा कहे जाते हैं। याद इंपॉर्टेंट है कि जिला कलेक्टर को जिले की या प्रशासन की आंख, कान और हाथ के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन बनेगा दोस्तों कि जिला मतलब जिला प्रशासन की आंख, कान और हाथ किसे कहा जाता है। क्वेश्चन कई बार आपको मिला भी होगा, तो याद रखना दोस्तों जिला कलेक्टर को ही आंख, कान और हाथ के नाम से जानते हैं। फिर आगे चलते हैं, जिला कलेक्टर जिले में लघु सरकार या लघु राज्य सरकार के रूप में काम करता है, यानी छोटी सरकार के रूप में काम करता है जिला कलेक्टर। ठीक है, फिर नेक्स्ट चलते हैं डीसी। डीसी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के नाम से जानते हैं। जिले के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, प्रशासनिक, न्यायिक, राजस्व अधिकारी के रूप में काम करता है। किस किस के रूप में? मुख्य कार्यकारी अधिकारी, प्रशासनिक, न्यायिक, राजस्व अधिकारी के रूप में कार्य करता है। ठीक है, जिलाधीश को दोस्तों संस्थागत करिश्मा किसने कहा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा गया कई बार कि जिलाधीश को संस्थागत करिश्मा किसने कहा था? तो दोस्तों याद रखना, जिलाधीश को संस्थागत करिश्मा रजनी कोठारी ने कहा था। जिलाधीश जिला प्रशासन की धुरी है, दूरी है, ये कथन किसने कहा था? तो दोस्तों ये याद रखना, ये अटल बिहारी वाजपेयी का कथन है कि जिला प्रशासन की दूरी है जिलाधीश, तो याद रखना अटल बिहारी वाजपेयी ने। जिलाधीश एक कछुआ है जिसकी पीठ पर भारत सरकार का हाथी बैठा है, यह कथन किसने कहा था? ये दोस्तों रैमजे मैकडोनाल्ड ने कहा था। ये Patwar ke liye बहुत उपयोगी है दोस्तों। कार्ड समिति का संबंध उन्नीस सौ पिचासी में जिला प्रशासन के लिए गठित समिति से है, जिसका अध्यक्ष जीवी जीवी के राव को बनाया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है याद रखना। जिला दंडनायक के कार्य, जिला दंडनायक के कार्य क्या क्या होते हैं उसके बारे में जानते हैं। तो जिला दंडाधिकारी के कार्य है दोस्तों, एक काम जिले में शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखना, ठीक है, जिसे एसपी एसपी के रूप में जो डीएम के निर्देशानुसार काम करता है। ये भी याद रखना आप कि जिले में शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने का काम जो एसपी करता है अपना, वो किसके निर्देशन में काम करता है? तो दोस्तों वो डीएम के निर्देश में काम करता है। समस्त थानों व जेलों का निरीक्षण करता है, अधीनस्थ कार्यकारी मजिस्ट्रेटों के निरीक्षण करता है, मृत्युदंड के कार्यान्वयन को प्रणाम प्रमाणित करता है, भारत में आने वाले विदेशियों के पासपोर्टों की जांच करता है, सरकार को वार्षिक अपराध प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है, प्रेस कानून अधिनियम लागू करता है, मनोरंजन कर अधिनियम लागू करता है, शांति भंग से उत्पन्न परिस्थितियों में आदेश जारी करता है। ये क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं दोस्तों कि चार ऑप्शन दे दिए और उनमें बताएंगे कि इनमें से गलत कौन सा है। उनमें से आपको बताना है कि जिला कलेक्टर का काम कौन सा नहीं है। ठीक है, किसके रूप में, तो जिला दंडाधिकारी के रूप में। ठीक है, ठीक है। और दसवां है स्थानीय निकायों पर नियंत्रण और पर्यवेक्षण करना। ठीक है, अब बात करते हैं जिला कलेक्टर या जिलाधीश के कर्तव्य और दायित्व। किसके, जिला कलेक्टर के रूप में या जिलाधीश के रूप में कौन से कौन से वो काम करता है। तो देखो, सबसे पहला काम भूमि मूल्यांकन करता है वो। दूसरा दूसरा काम करता है दोस्तों भूमि अधिग्रहण का, भूमि राजस्व संग्रहण, भूमि रिकॉर्डों का रखरखाव, भूमि सुधार व जोतों का एकीकरण, ये सभी काम वो करता है। बकाया आयकर, उत्पादन शुल्क, सिंचाई बकाया को वसूलने का काम भी यही करता है। कृषि ऋण का वितरण करता है। सूखा और महामारी जैसी प्राकृतिक आपदाओं का समय पर आपदा प्रबंधन करना, बाह्य आक्रमणों दंगों के समय संकट प्रबंधन, जिला बैंकर समन्वय समिति की अध्यक्षता, जिला योजना केंद्र की अध्यक्षता। ठीक है, ये सभी काम जो पूरे दस हैं वो कौन करता है दोस्तों, जिला कलेक्टर या जिलाधीश, आपको बताया गया है पहले ही। जिला विकास अधिकारी के रूप में वो क्या कार्य करता है, तो जिला विकास अधिकारी या समन्वय के रूप में दोस्तों वो जिले की विकास परियोजनाओं की निगरानी रखता है, जिला प्रशासन एवं राज्य सरकार के समन्वय का काम करता है। ठीक है, फिर लोकतांत लोकतंत्रात्मक विकेंद्रीकरण, एक मिनट इसे जूम आउट कर लेते हैं थोड़ा सा। ठीक है, जिले का सम कौन कौन से, जिला प्रशासन एवं राज्य सरकार में समन्वय, लोकतंत्रात्मक विकेंद्रीकरण नीति के प्रभाव को लाना और जिले में मुख्य जनसंपर्क अधिकारी के रूप में कार्य करता है जिला विकास अधिकारी। ठीक है, फिर एक इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन देता है चौथे क्वेश्चन में कि आयकर का नियंत्रण एकत्रीकरण क्या डीसी करता है, तो नहीं करता है दोस्तों, याद रखना। ये इसलिए इम्पोर्टेंट अलग नोट लिख के लिखा गया है कि लोग इसी में गलती करते हैं, तो ये याद रखना। ठीक है, आगे देखिए डीसी के अन्य कार्य क्या क्या हैं वो भी आपको मैं बता देता हूँ। जिले में सभी तरह के जो निर्वाचन कार्य संपन्न होते हैं उनको करवाने का काम करता है। जिले में होने वाले चुनावों का नियंत्रण और निरीक्षण करने का काम करता है। जनगणना के कार्य को संपन्न करवाता है। खाद्य एवं रसद सामग्री पर निगरानी रखता है। आपदा निवारण अधिकारी के रूप में काम करता है और मुख्य प्रोटोकॉल अधिकारी के रूप में काम करता है। फिर जिला कोषा कोषागार और उपकोषागार के पर्यवेक्षण करता है। राष्ट्रीय पर्वों को जिले में मनाना और ध्वजारोहण करने का काम करता है। सरकारी आवासों का आवंटन करवाना करता है। जिला यह जिला कलेक्टर के दिन कार्य करते हुए नीचे दिए गए ये सभी जो जिला कलेक्टर के दिन कार्य करते हैं उनके लिए कौन कौन से हैं भाई, सभी कौन कौन से हैं जो जिला जिला कलेक्टर के नीचे कार्य करते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि भू राजस्व संग्रहण का काम मैंने बताया कि कौन करता है, जिला कलेक्टर, लेकिन वो तो जाता नहीं है, लेकिन उसके नीचे जो काम करते हैं सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर नीचे तक चलेंगे। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जिला कलेक्टर की बात करें तो ये भू राजस्व संग्रहण करता है। फिर इसके नीचे काम कौन करता है, तो इसके नीचे दोस्तों एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट एडीएम होता है, वो इसका कार्य करता है। इसके काम भी कौन करता है, ज़्यादा काम बाहर होते हुए क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। फिर इसके नीचे काम करता है दोस्तों सब डिवीजन मजिस्ट्रेट, ठीक है, सब डिवीजन मजिस्ट्रेट जिसे उप प्रभागीय मजिस्ट्रेट के नाम से जानते हैं। फिर दोस्तों इनके नीचे आता है तहसीलदार, तहसीलदार के नीचे आता है दोस्तों नायब तहसीलदार, और नायब तहसीलदार के बाद आता है गिरदावर, और गिरदावर के नीचे दोस्तों पटवारी। तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है Patwar ke liye, ठीक है, इसलिए याद करना ये सब्जेक्ट में ऐड हुआ है सिलेबस के अंदर, तो इनमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। तो भू राजस्व संग्रहण का काम जिला कलेक्टर करता है, डीएम करता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करता है, ठीक है। फिर दोस्तों इसके बाद में सब डिवीजन मजिस्ट्रेट आएगा, फिर तहसीलदार, फिर नायब तहसीलदार, फिर गिरदावर और फिर पटवारी अंतिम, ठीक है, इकाई। फिर नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, अगर शांति एवं कानून व्यवस्था बनाने का काम वो करता है डीएम, तो इसके नीचे वो तो सीधा करने से रहा अकेला तो, लेकिन उसके नीचे जो काम करते हैं उनके बारे में, तो दोस्तों शांति एवं कानून व्यवस्था का काम सुपर न्यूटेंट ऑफ पुलिस करते हैं, सुपर सुपरिटेंडेंट पुलिस करते हैं, जिसे पुलिस अधीक्षक के नाम से जानते हैं हिंदी में। फिर इनके नीचे काम करते हैं असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसे सहायक पुलिस अधीक्षक के नाम से जानते हैं। फिर फिर करते हैं दोस्तों उप पुलिस अधीक्षक, फिर इसके नीचे सर्कल ऑफिसर, फिर इनके रूप में सर, सर्कल इंस्पेक्टर के नाम से, फिर इसके नीचे दोस्तों सब इंस्पेक्टर एसआई के नाम से और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के नाम से, फिर इनके नीचे दोस्तों हेड कांस्टेबल, फिर इसके नीचे दोस्तों कांस्टेबल, ठीक है। याद रखना इनको एसपी बोलते हैं दोस्तों, एसपी के नाम से जानते हैं, इसको एएसपी के नाम से जानते हैं दोस्तों, इसको डीएसपी के नाम से जानते हैं, इसे सीओ के नाम से जानते हैं, इसे सीआई बोलते हैं, इसे एसआई बोलते हैं, इसे एएसआई बोलते हैं और इसे एचसी बोलते हैं। याद रखना, इंपॉर्टेंट शॉर्ट भी आ जाए तो। फिर विकास संबंधी कार्य राजकीय निकाय जो कौन कौन से होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये तो Patwar ke liye इनको तो रट लेना, नहीं तो आपको पछताना पड़ेगा दोस्तों, याद रखना।
चलते हैं पंचायत समिति और एक होता है नगर निकाय। इनके कार्यकारी अधिकारी की बात करते हैं दोनों के। एक तो पंचायत समिति होती है, दूसरा नगर निकाय। इनकी बात करते हैं इनके कार्यकारी अधिकारी और उनके बारे में। तो दोस्तों जिला परिषद की बात करूं तो राजस्थान में जिला परिषद कितनी है? तैंतीस है। और इनके अधिकारी क्या होते हैं? राजकीय अधिकारी तो वो होते हैं सीईओ, ठीक है। जिला परिषद तैंतीस है, इनके अधिकारी होते हैं सीईओ कहलाते हैं, ठीक है। पंचायत समिति की बात करते हैं, पंचायत समिति के नीचे की बात कर रहा हूँ मैं ओनली। पंचायत समिति दोस्तों तीन सौ बावन है और इसके अधिकारी को बोलते हैं बीडीओ, ठीक है। ग्राम पंचायत अधिकारी इसको बोलते हैं दोस्तों। ग्राम पंचायत हमारे राजस्थान में कितनी है? ग्यारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, जिसको हम वीडीओ के नाम से जानते हैं। हमें फुल फॉर्म बता देता हूँ इसकी दोस्तों, किस किस की। देखिए आप तो वीडीओ जो अपन अपने जो फार्म बोला ग्राम विकास अधिकारी, तो ये उसके लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है दोस्तों। तो इस विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर के नाम से जानते हैं वीडीओ को। बीडीओ को दोस्तों, बीडीओ को ब्लॉक डिवीजन ऑफिसर के नाम से जानते हैं। सीईओ, सीईओ के बारे में तो आप जानते होंगे, ठीक है दोस्तों। सीईओ के बारे में अगर आपको मैं बताऊं तो सीईओ की फुल फॉर्म आपको पता भी होनी चाहिए। तो सीईओ की फुल फॉर्म होती है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, याद रखना, मुख्य कार्यकारी अधिकारी के नाम से। नगर निकाय की बात करते हैं। नगर निकाय दोस्तों राजस्थान में सात है, इसके भी अधिकारी को सीईओ कहते हैं। नगर परिषद के अधिक चौंतीस नगर परिषदें हैं जिसका आयुक्त होता है दोस्तों, ठीक है, अधिकारी आयुक्त कहते हैं। नगर पालिका की बात करते हैं दोस्तों, एक सौ अट्ठासी नगर पालिकाएँ हैं और इसके अधिकारी को अधिशासित अधिकारी के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब मैं आपको इसमें थोड़ी सी नॉलेज दे देता हूं दोस्तों। राजस्थान में पंचायती राज संस्थाएं एक दृष्टि में देखते हैं अपन। जिला, कुल जिला परिषद कितने हैं तो याद रखना कुल जिला परिषदें तैंतीस है। कितनी है? तैंतीस। कुल पंचायत समितियां तीन सौ बावन है। कुल ग्राम पंचायतें दोस्तों ग्यारह हज़ार तीन सौ इकतालीस। औसत की बात करते हैं तो औसत ग्राम पंचायतें प्रति पंचायत समिति के अनुसार बत्तीस है दोस्तों, याद रखना। औसत पंचायत समिति जिला परिषद के आधार पर दोस्तों ग्यारह है। कुल प्रशिक्षण केंद्र की बात करें, ठीक है, पंचायत में तो पाँच होते हैं। प्रशिक्षण क्षमता दोस्तों ढाई सौ के समथिंग होती है, ठीक है, ढाई सौ होती है। जिला प्रमुख की बात करें तो जिला प्रमुख इस वक्त तैंतीस है, ठीक है, प्रशिक्षण क्षमता के अंदर ढाई सौ की टोटल बात हुई। प्रधान दोस्तों, प्रधान दो सौ पचानवे है। जिला परिषद सदस्यों की बात करते हैं तो अभी एक हज़ार चौदह है। पंचायत समिति सदस्यों की बात करते हैं छः हज़ार दो सौ छत्तीस है। सरपंचों की बात करते हैं तो ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस सरपंच है अभी।
अब हम जितने क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं पहले उनके बारे में बात करते हैं। अगर उनसे सीधे क्वेश्चन आएंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैं बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन दोस्तों, जिला कलेक्टर का पद सबसे पहले वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा कब सर्जित किया गया? तो आपको पता है, पहले ही आंसर में आपको पहला जवाब मिल गया सत्रह सौ बहत्तर के आधार पर। तो ठीक है, इसमें चार ऑप्शन है जो उनको देखने की ज़रूरत नहीं है। फिर बताओ प्रथम कलेक्टर कौन थे? मैंने इसका भी बताया था कि प्रथम कलेक्टर के रूप में रा, लार्फ राल्फ सल्डेन आए थे। ठीक है, इम्पोर्टेंट। महाराणा प्रताप को किसकी संपत्ति प्रदान की? ये इसमें गड़बड़ हो गया, लेकिन कोई ना, पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन तो उसमें भी आएंगे। तो महाराणा प्रताप को किसने अपनी संपत्ति प्रदान की? तो वो होते हैं दोस्तों भामाशाह, याद रखना। मुगल काल में जिला कहलाता था। अब बताओ मुगल काल में जिले को क्या कहते थे? चार ऑप्शन आपके पास, सूबा, विषय, परगना और सरकार। तो इसका राइट आंसर दोस्तों द है, सरकार के नाम से जानते थे, इसे याद रखना। जिला स्तर पर राज्य सरकार की आंख, कान और बाहें के रूप में किसे बताया गया है? तो बताइए, मैंने इसको भी कंटेस्ट करवाया था कि जिलाधीश को ही दोस्तों आंख, कान और बाहें के रूप में जानते हैं। ठीक है, सिक्स क्वेश्चन की बात करते हैं तो सिक्स क्वेश्चन आ जाइए। भू राजस्व या भू वसूली, भू राजस्व वसूली, भू राजस्व प्रबंधन के संबंध में जिलाधीश किसके निर्देशों के अधीन काम करता है? ये तो आप ही को पता है, मैंने बताया भी था। राजस्व मंडल के अधीन ये काम करता है। और तो हो ही नहीं सकता, गृह विभाग नहीं, उच्च न्यायालय नहीं, पंचायत राज विभाग नहीं, तो ये राजस्व मंडल होता है, याद रखना। ठीक है, संसद विधानसभा, संसद विधानसभा स्थानीय स्वशासन संस्थाओं में चुनाव का जिला स्तर पर कौन से नियंत्रण का प्रबंधन करता है? संभागीय आयुक्त करता है, प्रभारी मंत्री करता है, चुनाव आयोग या जिलाधीश। तो इसको भी मैंने उसके जो मैंने जिलाधीश के बारे में बताया था तो उसमें बताया भी था कि ये किस किस पर काम करता है, उसके लिए द इसका राइट आंसर है। जिला प्रशासन के विभिन्न विभागों को समन्वित समन्वय स्थापित कौन करता है? जिलाधीश, आयुक्त, जिला जज, प्रमुख। तो इसका राइट आंसर हो गया दोस्तों जिलाधीश, याद रखना। जिलाधीश से जब राजस्व वसूली का कार्य करता है, अब बताइए जिलाधीश अगर जब राजस्व वसूली का कार्य करता है तो उसे क्या कहते हैं? तो मैंने आपको बताया मजिस्ट्रेट नहीं हो सकता, ग्राम विकास अधिकारी, कलेक्टर और रिटर्निंग ऑफिसर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर है सह कलेक्टर के रूप में जानते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है दसवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक ग्राम पंचायत का कार्य नहीं है? सड़क, तालाब और कुओं का रखरखाव, स्वच्छता या सफाई का प्रबंधन, उच्च माध्यमिक शिक्षा और सभी। तो दोस्तों आपको पता है ये भी होता है, ये भी होता है, लेकिन उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के इससे संबंधित नहीं है ग्राम पंचायत से। ठीक है, सभी को पता है।
तो मेरे हिसाब से दोस्तों आज के इतने ही क्वेश्चन हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो मैंने आपको इनके बारे में सभी बता दिया है। तो दोस्तों इनको ज़रूर पढ़िएगा, यह आपके लिए Patwar के लिए एक रामबाण साबित होगा। इनको क्लियर कर लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। आप सभी का धन्यवाद वीडियो पूरा देखने के लिए।